नमस्कार, मैं Rahul Rana, auto loan expert channel में आपका स्वागत है। मेरे चैनल पे मैं bank से रिलेटेड सभी लेटेस्ट अपडेट्स यहाँ देता हूँ। जो भी कार loan के, home loan के, पर्सनल loan के, एजुकेशन loan के जो भी नए अपडेट्स आएंगे, मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों तक ये जानकारियाँ पहुँचाऊँगा। मेरी कोशिश है कि सही जानकारी, सटीक जानकारी जैसे ही आ जाए, जल्दी से जल्दी आप लोगों तक पहुंचा दिया जाए। जो भी चेंजेस यहाँ आते हैं, जो भी चेंजेस आएंगे, ये सभी जानकारियाँ आप तक पहुंचेंगी। अगर आपको भी bank से रिलेटेड जानकारियाँ लेटेस्ट चाहिए, खासकर मैं यहाँ स्टेट bank के बारे में बताता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश है कि मैं सभी बैंकों के बारे में यहाँ पे डिटेल दूँ। बिजी शेड्यूल की वजह से टाइम निकालना मुश्किल होता है, लेकिन मैं आपके लिए कोशिश कर रहा हूँ कि मैं धीरे धीरे जल्दी जल्दी वीडियो बनाना शुरू कर दूँ, जिससे कि आपको जल्दी से जल्दी जानकारियाँ मिलें। काफ़ी सारी यहाँ पे मेरे पास क्वेरी आ रही हैं लोगों की, कोई गोल्ड loan के लिए जानना चाहता है, कोई एजुकेशन loan के लिए जानना चाहता है, किसी किसी के कन्फ्यूजन्स भी हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको मैं कोशिश करूँगा दूर करने की। अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी जानकारी समझ नहीं आती है, आपको लगता है कि ये जानकारी मैंने जो दी है वो सही नहीं है, तो आप एक बार मुझे मेरे ईमेल पे संपर्क कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी है R A H U L R A N A zero two six seven at the rate Gmail dot com, Rahul Rana zero two six seven at the rate Gmail dot com. ये मेरा पर्सनल ईमेल आईडी है। आप मुझे एक बार मेल भी कर सकते हैं, मैं आपसे पर्सनली बात भी कर लूँगा। अगर आपकी कुछ क्वेरी होंगी जो कि मैं सॉर्ट आउट कर सकता हूँ तो मैं कोशिश करूँगा। हाल फिलहाल आज का जो वीडियो है वो है SBI home loan के ऊपर। तो आज हम बात करेंगे स्टेट bank के home loan के बारे में। दोस्तों, ना कि सिर्फ स्टेट bank, सभी बैंक्स के सिमिलर मिलते जुलते ही तरीके हैं home loan देने के। कहीं कुछ चेंजेस हैं, कहीं कोई कंसीडर्ड ज़्यादा करता है, कहीं कोई कंसीडर्ड कम करता है। किसी के लिए नियम ज़्यादा है तो किसी के लिए नियम कम है। डिपेंड करता है कि आप कहाँ से क्या ले रहे हैं। लेकिन एक बार की अथॉरिटी दूंगा, जिसका home loan स्टेट bank से होता है उसको ऐसी कोई भी फाइनेंस ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो उसको home loan ना दे। लेकिन हाँ, अगर कोई और फाइनेंस ऑर्गेनाइजेशन से loan होता है तो इस बात की गारंटी नहीं है कि स्टेट bank home loan दे, क्योंकि स्टेट bank से जिसका home loan चलता है वो इस बात की अथॉरिटी होती है कि उसके सारे कागज़ 110% पक्के हैं। तो चलिए बात करते हैं आज के SBI home loan के बारे में। दोस्तों, SBI home loan, SBI home loan अलग अलग तरीके से अलग अलग प्रॉपर्टीज़ पे देता है। आपको Sbi का home loan घर बनाने के लिए, प्लॉट खरीदने के लिए, प्लॉट प्लस घर दोनों बनाने के लिए, बने हुए घर को खरीदने के लिए, फ्लैट खरीदने के लिए, डुप्लेक्स खरीदने के लिए, फर्नीचर के लिए, मॉडिफिकेशंस के लिए, हर चीज़ के लिए स्टेट bank आपको home loan देता है। Sbi जो home loan देता है, इसके जो ब्याज दर हैं मिनिमम 9.15, आज तारीख है 12 मई 2023। आज की डेट में Sbi का home loan का ब्याज दर 9.15 से लेकर के 9.45 तक चल रहा है। दोस्तों, 9.15 से 9.45 तक ये ब्याज दर है स्टेट bank के home loan का। ये डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर के ऊपर। मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए जो सिविल स्कोर रिक्वायर्ड है वो है साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ या उससे ऊपर अगर आपकी सिविल होती है तो आपको 9.15 का यहाँ पर ब्याज दर मिल जाएगा। सिविल आपकी जैसे जैसे कम होती जाती है किसी भी कारण से, तो आपका ब्याज दर भी बढ़ता जाएगा। हाईएस्ट ब्याज दर जो है वो 9.45 का है। दोस्तों, अगर आपका किसी भी कारण से सिविल कम हुआ है तो मिनिमम सिविल 600 होनी चाहिए। 600 सिविल से नीचे Sbi से home loan नहीं होता है। Sbi से home loan के लिए कम से कम 600 सिविल तो होनी ही चाहिए। 600 सिविल में भी कुछ कुछ कंडीशंस हैं। जो कंडीशंस हैं वो ये हैं कि आपकी सिविल में किसी भी तरह का सेटलमेंट नहीं होना चाहिए। अगर सेटलमेंट है, अगर सेटलमेंट है तो मैं आपको बता दूं कि एक हाथ सेटलमेंट चल जाता है, वो भी कम से कम पाँच साल पुराना, एटलीस्ट फाइव ईयर पुराना सेटलमेंट होना चाहिए। मे बी उसके लिए बात किए, बात करके अगर एक सेटलमेंट रहा था, पाँच साल हो चुके हैं उस बात को, और फिर कोई loan नहीं चल रहा है, कोई सेटलमेंट नहीं हुआ है, तो उस केस में आपकी सिविल कंसीडर की जा सकती है। अगर किसी क्रेडिट कार्ड में कोई राइट ऑफ हुआ है तो कंसीडर की जा सकती है। अगर पचास हज़ार से ऊपर का ओवरड्यू है तो यहाँ पर आपका loan नहीं होगा, आपको वो ओवरड्यू क्लियर करना पड़ेगा। तो इस बात का ध्यान रखें कि सिविल में कोई सेटलमेंट नहीं होना चाहिए, किसी तरह का कोई ओवरड्यू नहीं होना चाहिए। अगर सेटलमेंट ओवरड्यू होते हैं तो आपको loan नहीं दिया जाता है, बेसिस ऑफ आपके रीपेमेंट जो थे ख़राब थे पिछले। अब बात करते हैं कि स्टेट bank, मैं बता दूं, जो loan देती है वो देगी आपको businessman and salaried class. Most preference जो है स्टेट bank की वह सैलरीड क्लास पर्सन्स को, खासकर जो उनके खुद के सैलरी अकाउंट होल्डर्स होते हैं। उसके बाद में अदर्स अन्य सैलरी क्लास लोग आते हैं, उसके बाद में बिजनेसमैन आते हैं। लेकिन हम स्टेट bank जो है वो बिजनेसमैन को loan देती है, बट डिपेंड करता है क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स यहाँ प्रोवाइड किए जा रहे हैं।
आपको ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि स्टेट bank कम से कम पाँच साल के लिए loan देती है home loan और मैक्सिमम तीस साल के लिए। तो तीस साल के लिए रीपेमेंट भी यहाँ पे कंडीशन होती है। सत्तर साल तक आपकी एज होगी तो आपका लास्ट मतलब आपकी एज सत्तर साल है तो आपको home loan नहीं मिलेगा। अगर आपकी एज साठ साल है तो आप मैक्सिमम दस साल के लिए loan ले सकते हैं। अगर आप डिफेंस पर्सन डिफेंस में हैं तो आप पिचहत्तर साल तक के लिए ले सकते हैं। मतलब अगर आप साठ साल की उम्र में हैं और आपको loan चाहिए और आप डिफेंस डिफेंस में हैं या पेंशनर हैं तो आपको जो loan है वो पंद्रह साल के लिए मिल जाएगा, पिचहत्तर एज तक के लिए मिल जाएगा। अगर आप नॉर्मल डीएसपी अकाउंट होल्डर नहीं हैं, कॉर्पोरेट सैलरी पैकेज में आपका अकाउंट नहीं है, तो आपको सत्तर साल आपकी एज लास्ट होगी जहाँ पर आपको Sbi का home loan मिलेगा। कम से कम पाँच साल, फिर डिपेंड करता है आपकी एज कितनी है, मतलब सत्तर साल की उम्र तक आपका loan ख़त्म हो जाना चाहिए, तो पाँच साल से लेकर तीस साल तक। कि home loan किन किन प्रॉपर्टीज़ पे होता है? Sbi जो home loan देती है वो देती है फॉर्म फोर। फॉर्म फोर जो जगह है वहाँ देती है, फॉर्म फोर नहीं है तो नहीं देती है, लेकिन एक कंडीशन में दे भी सकती है। अगर नगर निगम की परमिशन है आपकी जगह पे मकान बनाने के लिए या फिर कंस्ट्रक्शन करने के लिए तो मिल जाता है। ध्यान रखिएगा, ये मैं home loan की बात कर रहा हूँ, इसमें कमर्शियल दुकानों के लिए बात नहीं है, मतलब वो अलग ही सेगमेंट है। अगर आप बात करेंगे कि मेरे को किराए पे दुकान बनानी है या फिर मेरे को कमर्शियल व्यापार के लिए कोई जगह खरीदनी है तो वो एक अलग कैटेगरी में चला जाता है। यहाँ पे हम home loan की बात कर रहे हैं, मतलब हम खुद का एक घर बनाने की बात कर रहे हैं जिसमें हम खुद रहेंगे, उस घर की बात चल रही है। कमर्शियल व्यापार के लिए बात नहीं चल रही है, वो अलग चैप्टर है, उसके अलग कंडीशंस हैं, अलग ब्याज दर हैं। Sbi में home loan लेने के लिए क्या क्या दस्तावेज लगते हैं? Sbi में home loan लेने के लिए आपको नगर निगम का परमिशन चाहिए, नगर निगम की मैप चाहिए, नगर निगम का हाउस टैक्स रसीद चाहिए, एस्टीमेट चाहिए। एस्टीमेट होता है वैल्यूएशन, आप bank में जाके वैल्यूएशन करवा सकते हैं, वैल्यूएशन वाले अलग होते हैं, आप bank में जाइएगा, जहाँ से home loan ले रहे हैं उनसे बोलिएगा वैल्यूएशन कराना है, उसकी जो भी फीस होगी उसको दे दीजिएगा एंड then आप अपना वैल्यूएशन करवा के वो आपको वैल्यूएशन एक रसीद दे देगा, वो वैल्यूएशन होती है। इसके अलावा हाउसिंग बोर्ड का अलॉटमेंट लेटर, नसूल की अनापत्ति प्रमाण पत्र लगेगा, कॉलोनी का लेआउट लगेगा, प्रकोष्ठ लगेगा, डिसबर्समेंट शेड्यूल लगेगा, डाइवर्जन ऑर्डर लगेगा, नामांतरण लगेगा। जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं मैं आपको यहाँ साइड में लिख दूंगा, तो आप देख देख लीजिएगा। अगर आप व्यवसाय करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो आपके थ्री फोटो, तीन फोटो लगेंगे, पैन कार्ड, आधार कार्ड, दो साल के I T R, तीन साल के I T R and firm का रजिस्ट्रेशन, और जीएसटी वगैरह है आपके पास तो वो, और छः महीने का bank स्टेटमेंट और दो चेक लगेंगे, बचत खाते का, सेविंग खाते का आपका स्टेटमेंट लगेगा, और जो कोई कोई loan अगर आपने चल रहे हैं तो आपको आपके पूरे loan की पहले से जानकारियाँ देनी पड़ेगी और आपके पास जो संपत्तियाँ हैं उनकी भी जानकारी आपको यहाँ देनी पड़ेगी। ये सभी जानकारी देनी पड़ती है। सामने वाला जो विक्रेता है उसके क्या कागज़ लगेंगे? जो विक्रेता है उसके कागज़ लगते हैं, एक फ़ोटो लगेगा, उसका आधार कार्ड, पैन कार्ड लगेगा और उसके घर का बिजली का बिल लगेगा, बस यही लगेंगे। और अगर आप अपना loan takeover करना चाहते हैं तो टेक ओवर में खाते का स्टेटमेंट लगेगा, loan की जो डिसबर्समेंट loan है, मतलब जो उसका सैंक्शन लेटर है वो लगेगा, फोरक्लोजर मतलब फोरक्लोजर लेटर लगेगा जो भी टेक ओवर करना चाहते हैं। मतलब लाइक टेक ओवर का मतलब होता है दूसरी bank से, दूसरी bank से लाइक एलआईसी से लिया आपने और स्टेट bank एलआईसी का loan था home loan, वो आप Sbi में लाना चाहते हैं तो इसको बोलते हैं टेक ओवर करना, चेंज हो जाता है। तो उसमें मैंने आपको बता दिया है bank का स्टेटमेंट लगेगा और एलआईसी से loan चल रहा था तो उसका loan का सैंक्शन लेटर लग जाएगा, उनसे फोरक्लोजर लेटर निकलवा लेना कि मेरा loan का कितना शेष अमाउंट रह गया है वो लग जाएगा। और अदर अगर आपके पास bank की सूची है तो दूसरे बैंकों के स्टेटमेंट दे दीजिए, देन bank यहाँ से आपका टेक ओवर bank कर लेगी after valuation and the property देखने के बाद। बेसिक डिटेल जो थी मैंने यहाँ पे आपको, मैंने बेसिक डिटेल यहाँ पे आप, आपके साथ मैंने यहाँ पे शेयर की है कि बिजनेसमैन के लिए क्या लगेगा। एंड सैलरी क्लास में मैं बता दूँ, तीन सैलरी स्लिप, फॉर्म सोलह, bank statement, पैन कार्ड, आधार कार्ड, दो फोटो और दो चेक लगते हैं। और आपके पास कोई संपत्तियाँ हैं तो उनके उनका डिटेल देनी पड़ेगी और अगर आपका कोई loan चल रहा है तो उसके loan की जानकारी देनी पड़ेगी। कभी भी कोई भी जानकारी bank से ना छुपाएं, सिविल में आ जाता है। और इनकेस अगर ट्रांस यूनियन में नहीं आया, जब loan बनता है तो loan बनने के बाद में कभी भी एक्सपीरियन पे आ सकता है और आप इस तरह का कोई रिस्क ना लें, क्योंकि आप वैल्यूएशन कराएंगे, आप पैसे भी खर्च करेंगे, सब कुछ करने के बाद, इतनी मेहनत करने के बाद अगर आपकी कोई loan पकड़ा गया bank में, इंटरनल सिस्टम ने पकड़ लिया और आपसे फिर bank ने बोल दिया कि आपने ये जानकारी हमसे छुपाई थी और आपको फिर loan देने के लिए मना कर दिया, तो आपको बहुत गलत लगेगा, बहुत बुरा लगेगा। इसलिए कभी भी loan लेने के समय अपनी कोई भी जानकारी ना छुपाएं। bank उस जानकारी को अगर आपने नहीं दी और कहीं से पता चल जाती है तो आपकी पूरी की पूरी loan की फ़ाइल कैंसिल कर दी जाती है और आपका बहुत सारा यहाँ पर टाइम एंड पैसा दोनों ही बर्बाद हो जाता है। तो दोस्तों ये आ, कुछ बेसिक डिटेल थी। home loan लेने के लिए मैं आपको बता दूं, आप किसी भी ब्रांच, आपके नज़दीकी कोई भी ब्रांच हो, वहां जाके संपर्क कर सकते हैं। या आपके यहाँ पर अगर H L S T home loan sales team करके एक डिपार्टमेंट होता है, वो या तो आर बी ओ में मिल जाएगा, या आप पूछिएगा कि स्टेट bank का आर बी ओ कहाँ है या जोनल ऑफिस कहाँ है। अगर जोनल ऑफिस में आप जाएंगे तो वहाँ पे एच एल एस टी मिल जाएगा। आप होम लोन सेल्स टीम्स के पास जाकर के भी बात कर सकते हैं, वहाँ पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी।
आई थिंक आपको मेरी दी गई जानकारियाँ कुछ समझ में आई होंगी। अगर नहीं आई है तो मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपको जो भी जानकारी रह गई है मैं एक बार समझाने की कोशिश करूँगा। एंड और कुछ और भी रह गया होगा मुझे याद आएगा तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you for watching my video. Please like and subscribe. Bye.